प्रश्न है, एक चुनाव में सफल प्रत्याशी ने पाँच लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ मत प्राप्त किए, जबकि उसके निकटतम प्रतिद्वंदी ने तीन लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ मत प्राप्त किए। सफल प्रत्याशी ने चुनाव कितने मतों से जीता? ओके, तो यहाँ पर सबसे पहले हम इकाई लिखते हैं, है ना, इकाई के आपको मार्क्स मिलते हैं। सफल प्रत्याशी द्वारा प्राप्त किए गए मत हैं पाँच लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ और निकटतम प्रतिद्वंदी द्वारा प्राप्त किए गए मत हैं तीन लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ। हमें यहाँ पर सिंपल माइनस करना है। ओके, तो माइनस कर लेते हैं। पाँच लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ में से तीन लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ को माइनस करना है। माइनस हमेशा राइट हैंड साइड से स्टार्ट करते हैं। ज़ीरो में से ज़ीरो माइनस ज़ीरो, ज़ीरो में से ज़ीरो माइनस ज़ीरो, यहाँ पर फाइव है, फाइव में से सेवन को माइनस करना है जो कि नहीं हो सकता, तो फाइव सेवन से एक उधार लेगा तो ये बन जाएगा फिफ्टीन। अब क्योंकि फाइव ने सेवन से एक उधार लिया है तो यहाँ पर रह गया सिक्स। ओके, पंद्रह में से सात गया तो आठ। अब छः में से आठ को माइनस नहीं कर सकते तो अगेन छः इस वाले सात से एक उधार लेगा तो ये बनेगा सिक्सटीन और ये रह जाएगा छः। ओके, अब सोलह में से आठ गया तो आठ, छः में से चार गया तो दो, पाँच में से तीन गया तो दो। ओके, तो अतः सफल प्रत्याशी ने चुनाव में दो लाख अट्ठाईस हज़ार आठ सौ मतों से जीत दर्ज की। This is the answer.